गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका Manju Singh आज आपको नवीन पल्लव का पार्ट सोलह पढ़ाने जा रही हूँ। यह एक कविता है, इसका नाम है यह दिया बुझे नहीं। इसके कवि हैं गोपाल सिंह नेपाली। गोपाल सिंह नेपाली। गोपाल सिंह नेपाली का जन्म 11 अगस्त सन 1911 ईस्वी में बेतिया बिहार में हुआ था। गोपाल सिंह नेपाली को हिंदी के गीतकारों में विशेष स्थान प्राप्त है, इसलिए इन्हें गीतों का राजकुमार कहा गया है। इन्होंने फ़िल्मों के लगभग 400 गीत लिखे हैं। इनकी प्रकाशित कृतियों में उमंग, पंछी, रागिनी, पंचमी, नवीन व हिमालय ने पुकारा प्रमुख है। नेपाली की कलम ने राष्ट्र प्रेम के गीतों से युवाओं में देशभक्ति के भाव का भरपूर संचार किया है। उन्नीस में मात्र बावन वर्ष की उम्र में भागलपुर रेलवे स्टेशन पर गोपाल सिंह नेपाली का निधन हो गया था। बच्चों, अब हम यह कविता पढ़ते हैं। इस कविता में बताया गया है कि निराशा के घने अंधकार में भी हमें आशा का दीप जलाए रखना चाहिए। यह कविता पराधीनता के झंझावतों के बीच स्वतंत्र भावना के गान का संदेश देती है। इन पंक्तियों में कवि कहता है, स्वतंत्रता का दीपक दीपक हमें प्रत्येक परिस्थिति में जलाए रखना है, चाहे कितनी ही विपत्ति आ जाए, हमें इसको बुझने नहीं देना है। अब यह कविता पढ़ते हैं। घोर अंधकार हो, चल रही ब्यार हो, आज द्वार द्वार पर यह दिया बुझे नहीं, यह निशीत का दिया ला रहा विहान है, शक्ति का दिया हुआ, शक्ति को दिया हुआ, भक्ति से दिया हुआ, यह स्वतंत्रता दिया, रुक रही न नाव हो, ज़ोर का बहाव हो, आज गंग धार पर यह दिया बुझे नहीं, यह स्वदेश का दिया प्राण के समान है। इन पंक्तियों में कवि कहता है, हमें स्वतंत्रता के दीपक को हमेशा जलाए रखना है, चाहे अंधकार कितना ही घना क्यों न हो, कितनी ही तेज हवा क्यों न बह रही हो, प्रत्येक दरवाजे पर यह दिया जलते रहना चाहिए, यह बुझना नहीं चाहिए। यह रात में जलाया गया दिया प्रातःकालीन आज़ादी की खुशियाँ ला रहा है। अंधकार का अर्थ है अंधेरा, घोर का अर्थ है घना, द्वार का अर्थ है दरवाज़ा, निशीत का अर्थ है रात्रि, विहान का अर्थ है प्रातः। अर्थात बच्चों, हमें इस दिए को हर परिस्थिति में जलाए रखना है।
शक्ति का दिया हुआ, शक्ति को दिया हुआ, भक्ति से दिया हुआ, यह स्वतंत्रता दिया, रुक रही न नाव हो, ज़ोर का बहाव हो, आज गंग धार पर यह दिया बुझे नहीं, यह स्वदेश का दिया प्राण के समान है। कवि कहता है, यह दीपक शक्ति का दीपक है, शक्ति के लिए राष्ट्र प्रेम की भावना से ओतप्रोत है। अत्याचार एवं अनाचार रूपी नदी का प्रवाह कितना ही तीव्र क्यों न हो, किंतु स्वतंत्र स्वतंत्रता को बचाने वाले नाव रुके नहीं। यह दीपक हमारी गंगा की धारा को समर्पित है। यह आज़ादी का दीपक कभी भी बुझने न पाए। हमें यह सदैव प्रयास करना है कि यह स्वतंत्रता का दीपक सदा ही जलता रहे, क्योंकि यह स्वतंत्रता का दीपक भारतवासियों के लिए अपने प्राणों के समान प्रिय है। हमने बड़ी कठिनाइयाँ सहकर यह आज़ादी प्राप्त की है। हमें कभी भी इस आज़ादी के दिए को बुझने नहीं देना है। हमें हर कीमत पर इसकी रक्षा करनी है। यह अतीत कल्पना, यह विनीत प्रार्थना, यह पुनीत भावना, यह अनंत साधना, शांति हो, अशांति हो, युद्ध संधि क्रांति हो, तीर पर कछार पर यह दिया बुझे नहीं, देश पर समाज पर ज्योति का वितान है। अतीत का अर्थ है बीता हुआ, पुनीत का अर्थ है पवित्र, तीर का अर्थ है नदी का किनारा, कछार का अर्थ है नदी के किनारे की नीची भूमि, वितान का अर्थ है फैलाव। कवि कहता है कि आज़ादी की यह कल्पना अतीत काल से चली आ रही है, अर्थात हम प्राचीन काल से ही आज़ाद रहना चाहते हैं। यह देश की स्वतंत्रता तथा अखंडता अखंडता के लिए की गई विनम्र प्रार्थना है। यह आज़ादी वास्तव में एक पवित्र भावना है। इसकी प्राप्ति के लिए अनंत साधनाएँ की जाती रही हैं। अर्थात हमने आज़ादी को प्राप्त करने के लिए हमारे देश के अनेक वीरों ने अपने प्राणों का बलिदान किया है। यह आज़ादी हमें बड़ी मुश्किल से मिली है। चाहे शांति का काल हो, चाहे अशांति का हो, युद्ध का हो, या संधि हो, या समझौते हो, या नदी के तट पर या कछार पे, यह आज़ादी का दिया कभी भी बुझने न पाए। हमें हमेशा यही यही प्रार्थना करते रहना है ईश्वर से कि यह दिया कभी न बुझे। यह आज़ादी का दीपक देश एवं समाज पर अपना प्रकाश का झंडा फहराता रहे। यह आज़ादी का दीपक सारे समाज को चमकाता रहे। हमें इस आज़ादी को कभी भी बुझने नहीं देना है। तीन चार फूल है, आस पास धूल है, बाँस है, बबूल है, घास के दुकूल है, वायु भी हिलोर दे, फूंक दे, चकोर दे, कब्र पर, मजार पर, यह दिया बुझे नहीं, यह किसी शहीद का पुण्य प्राण दान है। कवि कहता है कि चाहे हमारे पास तीन चार ही फूल क्यों न हो, अर्थात हमारी सुविधाएँ सीमित हो, चारों ओर धूल बिखरी हो, अर्थात अभाव इकट्ठे हो रहे हों, चाहे हमारे चारों ओर बाँस हो, बबूल हो, घास की मेड़ें उग रही हों, चाहे चाहे वायु हिलोर देकर हमें हर्षित कर रही हो, अथवा वह आंधी बनकर हमें झकझोर डाले, चाहे संघर्ष करते करते हमारी कब्र बन जाए अथवा कोई मजार बन जाए, तो भी हमें आज़ादी का यह दीपक बुझने नहीं देना है, क्योंकि यह हमारे देश के वीरों के बलिदान के पुण्यों का प्राणदान है। अर्थात हमारे देश के वीरों ने ही अपने प्राणों का बलिदान देकर इसकी रक्षा की है। हमें भी चाहे कोई भी परिस्थिति हो, सुख हो, दुख हो, कितना ही अभाव हो, कितना ही कष्ट हो, हमें भी इस आज़ादी के दीपक की रक्षा करनी है। झूम झूम बदलियाँ, चूम चूम बिजलियाँ, आंधियाँ उठा रही, हल चले मचा रही, लड़ रहा स्वदेश हो, यातना विशेष हो, शूद्र हार जीत पर यह दिया बुझे नहीं, यह स्वतंत्र भावना का स्वतंत्र गान है। यातना का अर्थ है कष्ट, शूद्र हार जीत का अर्थ है छोटी छोटी बात पर एक दूसरे को नीचा दिखाना, अपने हितों के लिए लड़ना और हार जीत का प्रश्न बनाना। कवि कहता है कि आसमान में चाहे कितने ही बादल उमड़ घुमड़ कर छा गए हों और उनके बीच में बिजली बार बार चमक रही हो, अर्थात चाहे कितनी ही मुसीबतें क्यों न आ जाएँ, हमें इनसे घबराना नहीं है और निरंतर अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए प्रयास करना है।
चारों ओर चाहे आंधियां उठ उठकर हलचलें उत्पन्न कर रही हो, देश के अंदर युद्ध चल रहा हो, शांति नाम मात्र को भी ना हो, चाहे शुद्ध हार जीत का सामना करना पड़े, पर यह आज़ादी का दीपक किसी भी हाल में बुझने न पाए। यह स्वतंत्र भावना का स्वतंत्र गान है, जो हमारे पूर्वजों द्वारा हमें विरासत में दिया गया है। हमें इसका मान सम्मान हमेशा करना है, चाहे इसके रक्षा करने में हमारे प्राण क्यों न चले जाएं, हमें अपने प्राणों की भी परवाह नहीं करनी है। हमें इस स्वतंत्रता के दीपक को हमेशा जलाए रखना है। शिक्षा। इस कविता से यह शिक्षा मिलती है, जो स्वतंत्रता का दीपक है वह हमारी आस्था और विश्वास का प्रतीक है। इस आज़ादी को, स्वतंत्रता रूपी आज़ादी को प्राप्त करने के लिए हमारे देश के वीरों ने अपने प्राणों को भी न्यौछावर कर दिया। हमें भी, चाहे हमारे ऊपर कितनी भी विपत्ति आए, हमें अपनी आज़ादी को हर हालत में बनाए रखना है। शब्द बोध। द्वार, द्वार का अर्थ है दरवाजा। निशीथ, निशीथ का अर्थ है रात्रि। विहान, विहान का अर्थ है प्रातः। दिया, दिया का अर्थ है दीपक। अतीत, अतीत का अर्थ है बीता हुआ। पुनीत, पुनीत का अर्थ है पवित्र। कछार, कछार का अर्थ है नदी के किनारे की नीची भूमि। वितान, वितान का अर्थ है फैलाव। दुकूल, दुकूल का अर्थ है वस्त्र। यातना, यातना का अर्थ है कष्ट। श्रुतलेख, अंधकार, स्वतंत्रता, कल्पना, कांति, कछार, दुकूल। बच्चों, ये शब्दार्थ और श्रुतलेख दोनों आपको अपनी कॉपी में सुंदर सुंदर लिखाई में लिखने हैं। ये आपका होमवर्क है। धन्यवाद।